नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर, जहां पर आपको स्टॉक मार्केट की लेटेस्ट न्यूज़ मिलती रहती है। तो दोस्तों, हम बात करने जा रहे हैं यस बैंक के बारे में। आज यस बैंक के क्वार्टर टू के रिजल्ट्स आने थे। तो पिछले कुछ टाइम से अगर हम माने तो 2020 का ही सबसे चर्चित स्टॉक्स में से यस बैंक, क्योंकि इतनी बड़ी गिरावट हुई कंपनी में, इतनी बुरी और बड़े इश्यूज आए थे मैनेजमेंट की तरफ से, पर उसके बाद यस बैंक के रिवाइव होने की उम्मीद थी। तो इस बार रिजल्ट देखते हैं कैसे आए हैं, जिससे हम पता लगा पाएंगे कि जो प्रशांत कुमार जी जो नए एमडी एंड सीईओ हैं यस बैंक के, उनकी तरफ से जो दावे किए गए थे वो कितने कारगर साबित हुए हैं। और साथ में देखेंगे आगे कहाँ जा सकता है यस बैंक और कितना अमाउंट डालना चाहिए, कितना टाइम लग सकता है, जैसे हम ऑलरेडी काफ़ी टाइम से डिस्कस करते आए हैं। तो आज आप देख सकते हैं अपर सर्किट लग गया था लास्ट टाइम में, क्योंकि इसका रीज़न ये हो सकता है कि जो लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे रिजल्ट अच्छे आ सकते हैं तो वो मिस आउट नहीं करना चाहते थे, क्योंकि आगे अगर रिजल्ट अच्छे आए तो ये ज़्यादातर ऐसे स्टॉक्स में अपर सर्किट का सिलसिला लगा देता है कुछ दिनों के लिए। इसी कोई कंफर्मेशन नहीं है, पर फिर भी कोई पीछे नहीं रहना चाहता, तो ये रीजन हो सकता है अपर सर्किट लगने का। तो चलिए रिजल्ट देखते हैं हम। तो स्टैंड अलोन रिजल्ट दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर यस बैंक के, और सितंबर क्वार्टर के आप देख सकते हैं इस कॉलम में, लेफ्ट कॉलम में, उसके राइट में आप पिछले क्वार्टर के, जून क्वार्टर के, और थर्ड नंबर पर आप देखेंगे लास्ट ईयर सितंबर क्वार्टर में, और अमाउंट लैक्स में दे रखी है तो हम करोड़ में कन्वर्ट कर कर बात करेंगे। तो इंटरेस्ट अर्न बैंक का रहा है five two four five crore, जो 5486 करोड़ था लास्ट क्वार्टर में, और लास्ट ईयर से कंपेयर करना मेरे हिसाब से सही नहीं रहेगा क्योंकि बैंक अब रिवाइव होना शुरू हुआ है मार्च क्वार्टर के बाद। तो हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर ही कंपेयर करेंगे। यहाँ पर आप देखते हैं इंटरेस्ट अर्न थोड़ा कम हुआ है। वहीं पर अगर टोटल इनकम देखी जाए तो 5952 करोड़, लगभग 5950 करोड़ के आसपास टोटल इनकम आई है, जो 6106 करोड़ थी। तो यहाँ पर थोड़ा डिप देखने को मिल रहा है हमें। वहीं पर इंटरेस्ट एक्सपेंडेड देखें कि कितना इंटरेस्ट बाहर दिया है बैंक ने, तो वहां पर 3272 करोड़ थे, जो 3577 करोड़ था। तो यहाँ पर हमें इनकम में गिरावट देखने को जरूर मिले, लेकिन इंटरेस्ट एक्सपेंडेड में भी एक बड़ी गिरावट देखने को मिली है। और वहीं पर ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस आप देखेंगे तो 1320 करोड़, 1320 करोड़ के, जो पिछली बार 1380 करोड़ के थे। तो यहाँ पर एक्सपेंसेस में भी गिरावट देखने को मिली है। तो इंटरेस्ट एक्सपेंडेड और ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस दोनों में गिरावट के कारण जो आप नीचे नंबर देखेंगे प्रॉफिट का, आपको हैरानी होगी काफी देखकर। टोटल एक्सपेंडिचर अगर 4590 करोड़ के आसपास माइनस कर दिया जाए तो बैंक का ऑपरेटिंग प्रॉफिट इस बार आ जाता है 1360 करोड़ का, जो पिछले क्वार्टर में था 1146 करोड़ का। यहाँ पर भी लोग काफी खुश थे क्योंकि बैंक को रिवाइवल दिख रहा था, इस बार ये नंबर उससे भी बड़ा है। साथ में प्रोविजंस की बात की जाए तो बैंक ने इस बार ग्यारह सौ सतासी करोड़ के प्रोविजंस रखे हैं, जो पिछली बार एक हज़ार छियासी करोड़ के थे। तो यहाँ पर प्रोविजन भी पिछली बार से लगभग 100 करोड़ एक्स्ट्रा रखे गए हैं। तो वहां पर profit from ordinary activities before tax आ जाता है 172 करोड़, तो लास्ट क्वार्टर में सिर्फ 60 करोड़ था इस स्टेज पर। तो आप देख सकते हैं लगभग 3 गुना हो गया है बैंक का प्रॉफिट इस स्टेज पर बात करें तो quarter on quarter. Tax expense अगर हटा दिया जाए तो बैंक का नेट प्रॉफिट इस पीरियड का आप देखते हैं फोर्टीन्थ कॉलम में, तो नेट प्रॉफिट क्या है बैंक का करोड़ का, जो 45 करोड़ का। तो पिछली बार बैंक ने पॉजिटिव रिजल्ट दिखाया था, इसके बाद यस बैंक का शेयर ऊपर भागा था। तो इस बार तो डबल से भी ज्यादा प्रॉफिट हो गया है पिछली बार से, लगभग लगभग तीन गुना हो गया है। तो आप देख सकते हैं काफी खुशी की बात होगी। हम ऑलरेडी डिस्कस कर रहे थे कि यस बैंक को दो क्वार्टर का टाइम देना चाहिए। दो क्वार्टर इसलिए क्योंकि एक पॉइंट ये कि कोविड टाइम चल रहा है तो यहाँ पर बैंक सेक्टर रिवाइव होने में टाइम है, और साथ में अगर दो क्वार्टर में बैंक रेगुलरली अपने प्रॉफिट्स इंक्रीज करता है या फिर मेंटेन भी करता है तब बैंक के रिवाइवल के चांसेस बढ़ जाएंगे। और यहाँ पर अभी ही शानदार प्रॉफिट दे दिया 129 करोड़ का, जो लास्ट टाइम 45 करोड़ का था इस स्टेज पर। तो काफी अच्छी खबर है यस बैंक के इन्वेस्टर्स के लिए कि बैंक ऑलरेडी रिवाइव हो रहा है। वहीं पर बड़े नंबर्स देख रहे हैं तो कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो 19.9% हो गई है, जो 8.6% थी लास्ट टाइम। तो यहाँ पर जो यस बैंक की तरफ से एफपीओ उठाया गया था उसका काफी बड़ा हाथ है इस नंबर को बढ़ाने में, 19.9% हो गया है। और वहीं पर ईपीएस की बात की जाए तो 0.06 है इस बार, जो 0.04 थी लास्ट क्वार्टर में। यहाँ भी 50% का इंक्रीज हमें देखने को मिल रहा है। एनपीएस की बात की जाए बैंकिंग सेक्टर में एनपीएस भी काफी इंपॉर्टेंट रोल देते हैं। तो यहाँ पर 32,344 करोड़ के लगभग एनपीएस हैं, ग्रॉस एनपीएस, जो 32,702 करोड़ के थे। तो लगभग वही नंबर है अगर हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें। वहीं पर नेट एनपीए की बात की जाए प्रोविजन रखने के बाद 7868 करोड़ के हैं, जो 8157 करोड़ के, तो लगभग 3 से 4% की एक गिरावट देखने को मिली है हमें नेट एनपीएस में। परसेंटेज वाइज देखें तो ग्रॉस एनपीए 16.90 पर हो गए हैं, जो 17.30% थे लास्ट टाइम। यहाँ पर एक गिरावट है जो पॉजिटिव बात है। और साथ में नेट एनपीए परसेंटेज 4.71% रह गई है, जो 4.96% थी लास्ट क्वार्टर में। रिटर्न ऑन एसेट 0.2% है फिलहाल, जो 0.1% था लास्ट टाइम है। तो यहाँ पर एनपीएस में हमें एक गिरावट देखने को मिल रही है, जो पॉजिटिव बात है। यस बैंक काफी रिकवरीज कर रहा था इस क्वार्टर में, हमने अच्छी अच्छी न्यूज देखी थी, उन्होंने हाथ दिया है यस बैंक के एनपीएस को कम करने में। तो काफी पॉजिटिव रिजल्ट दिखाई दे रहे हैं फिलहाल। तो सेगमेंट वाइज देखा जाए तो रेवेन्यू हम देखें तो ट्रेजरी से 2956 लगभग 3000 करोड़ आए, जो 3600 करोड़ के आसपास था लास्ट टाइम। तो यहाँ पर रेवेन्यू जरूर घटा है। वहीं पर कॉर्पोरेट साइड में भी बैंक का रेवेन्यू थोड़ा घटता दिखाई दिया है, 3440 करोड़ है इस बार। लेकिन रिटेल सेक्टर जहां पर काफी न्यूज आ रही थी सीईओ की तरफ से भी, रिटेल सेक्टर में अपना बढ़ाना चाह रहा है बिजनेस, तो वहां पर 1101 करोड़ से बढ़कर 1386 करोड़ हो गया है। तो लगभग 25 से 26% की एक उछाल देखने को मिल रहा है रिटेल साइड से। तो इनका जो गोल था 60% तक बिजनेस रिटेल से करना आगे एक साल में, तो वो अचीव होता हमें दिखाई दे रहा है अगर यही ग्रोथ कंटिन्यू रही तो। तो वहां पर आप देख सकते हैं ट्रेजरी और कॉर्पोरेट बैंकिंग जरूर नीचे गया है बैंक का रेवेन्यू, लेकिन रिटेल सेक्टर में काफी बड़ा बूम आता दिखा है। साथ में अदर बैंकिंग ऑपरेशंस में भी 56 करोड़ का बैंक को रेवेन्यू आया। तो नंबर आप देख सकते हैं 5952 करोड़ अगर इंटर सेगमेंट रेवेन्यू हटा लिया जाए तो। रिजल्ट्स की बात की जाए तो आप देखिए कॉर्पोरेट बैंकिंग से अभी भी फिलहाल नेगेटिव में है बैंक का प्रॉफिट, 746 करोड़ नेगेटिव में है, जो लास्ट टाइम 706 करोड़ था। ट्रेजरी से 1385 करोड़ आया इस बार। लेकिन रिटेल बैंकिंग से आप देखिए फिलहाल नेगेटिव है, पर काफी ज्यादा कम हुआ है बैंक का लॉस रिटेल साइड से।
397 करोड़ था लास्ट टाइम नेगेटिव में, इस बार 186 करोड़ है। तो यहाँ पर जो रिटेल साइड से रेवेन्यू बढ़ा है उसकी वजह से आप देख सकते हैं काफ़ी कम हुए हैं बैंक के लॉस। और यहाँ बैंक की तरफ से पॉइंट्स रखे गए हैं, वहाँ आप देखिए सेवन पॉइंट में कि थर्टी सितंबर 2020 तक जो टोटल कैपिटल इन्फ्यूज्ड है और आउटस्टैंडिंग है वो है 149 crore Yes Securities India, 99.5 crore Yes Asset Management की तरफ से और 0.5 करोड़ यस ट्रस्टी लिमिटेड। तो आपको याद होगा यस बैंक ने काफी पहले बताया था कि वो अपने म्यूचुअल फंड बिजनेस को बेचने जा रहा है, तो वहां पर रेगुलेटरी अप्रूवल्स आते ही ये डील कंप्लीट हो जाएगी। तो यहाँ पर अभी अप्रूवल सामने नहीं आया और बैंक के पास फिलहाल टोटल डेफर्ड टैक्स है 8289 करोड़ का। तो दोस्तों ओवरऑल काफी पॉजिटिव रिजल्ट दिया है यस बैंक ने। उम्मीद थी कि कुछ ग्रोथ आएगी पर यहाँ पर काफी शानदार ग्रोथ देखने को मिली है। वहीं पर बाकी बैंक्स में भी इस बार ग्रोथ देखने को मिल रही है, पर मॉरिटोरियम को लेकर जो खबर आएगी वो काफी इफेक्ट कर सकती है आगे आने वाले रिजल्ट्स को। और खासकर यस बैंक में अभी भी मैं ये कहूँगा आप उतना ही पैसा डालिए जितना आप रिस्क कर सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी अभी इकोनॉमी डाउन चल रही है, शेयर मार्केट ज़रूर रिवाइव कर रहा है पर कभी भी एक बड़ी करेक्शन आ सकती है, क्योंकि कोविड अभी खत्म नहीं हुआ है। तो आगे जाके क्या न्यूज़ आती है इसके रिलेटेड वो काफ़ी इफेक्ट कर सकता है और वहाँ पर यस बैंक जैसे स्टॉक्स भी काफ़ी इफेक्ट होंगे। आप अभी भी उतना इन्वेस्ट कीजिए जितना आप रिस्क कर सकते हैं। आप 100 शेयर, 200 शेयर, जितनी अमाउंट भी आपकी टोटल कैपिटल की बनती है, 1% या 2% आप इस बैंक पर रिस्क कर सकते हैं। वहां से बैंक का शेयर आधा हो जाए, बैंक का शेयर 10 गुना हो जाए, तो आपको उतना फर्क नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि already risk to reward ratio हमने पहले सीमित रखा था। यहाँ पर चार्ट्स अगर देखे जाए, आज ज़रूर एक तेजी आई है, पर पहले वाला ही मेरा व्यू रहेगा कि जब तक यस बैंक तेरह रुपये बीस पैसे से तेरह रुपये नब्बे पैसे या आप ओवरऑल चौदह रुपये लगा सकते हैं, इस प्राइस बैंड में है, तब तक यस बैंक की डायरेक्शन कुछ बताई नहीं जा सकती, क्योंकि ऑलरेडी चौदह रुपये का सपोर्ट जब ब्रेक हुआ तो यस बैंक ने सारे लेवल्स टेस्ट कर दिए, साढ़े तेरह रुपये, तेरह रुपये, लगभग बारह रुपये पचास पैसे तक भी चला गया था। तो फिलहाल एक तेजी जरूर आई, इस रिजल्ट के बाद जरूर एक तेजी बनेगी। तो लास्ट टाइम की तरह आप एक तो ये गलती मत कीजिए, कुछ इन्वेस्टर लास्ट टाइम जब upper circuit की स्ट्रीक लगी थी तो ऊपर के प्राइस पर फंस गए होंगे और दोबारा वो प्राइस आया ही नहीं, लगभग 3 से 4 महीने हो चुके हैं। क्षमता है आप में ज़्यादा रिस्क लेकर रिवॉर्ड ले सकते हैं तो आप ये कर सकते हैं। फिलहाल यस बैंक को इन्वेस्टिंग के लिए रखूंगा मैं, और वहां पर भी उतना इन्वेस्ट रखिए जितना आप सस्टेन कर सकते हैं लूज करना। और यस बैंक में बड़ी तेजी तभी आएगी जब चौदह रुपये के ऊपर दोबारा से एक बेस बना लेगा, तब बड़ी तेज़ी आएगी। और बड़ी तेज़ी से मेरा मतलब ये नहीं कि यस बैंक सौ रुपये दो सौ रुपये ऐसे अफसर टारगेट्स मैंने ना कभी दिए हैं और ना ही कभी दूंगा। फिलहाल मेरा टारगेट वही है, यस बैंक अगर बीस रुपये को क्रॉस कर लेता है अच्छे रिजल्ट्स के दम पर तो पहला टारगेट अचीव हो जाएगा। उसके बाद जो नेक्स्ट लेवल्स हैं तेईस रुपये और पच्चीस रुपये, उन पर हम ध्यान देंगे। काफ़ी पॉजिटिव बात है यस बैंक के लिए। अब यहाँ पर तेज़ी वॉल्यूम्स के साथ आती है, आप देख सकते हैं जब भी तेज़ी आई है तो वॉल्यूम्स काफ़ी हाई रहे हैं, पर फिलहाल जो भी तेज़ी आने की कोशिश दिखाई है बैंक ने वहाँ पर वॉल्यूम्स ने साथ नहीं दिया है। तो अगर हाई वॉल्यूम्स में तेजी आती है तो ज़रूर एक ऊपर की तरफ यस बैंक अपना बेस बनाएगा। तो ये थी दोस्तों यस बैंक से रिलेटेड लेटेस्ट न्यूज़ एनालिसिस और इसके रिजल्ट्स। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और ऐसी और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।